गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं आज क्रिसमस का डे है और हम लोग आए हुए हैं राजधानी वाटिका में, जहां एक आप लोगों को अनोखा चीज़ दिखाने जा रहा हूं। मैं अभी खड़ा हूं एकदम जस्ट एंट्रेंस के सामने। आप सामने देख रहे हैं संता घूम रहे हैं और वो कुछ गिफ्ट भी दे रहे हैं बच्चे लोगों को। हाय संता जी। मैं अभी आ चुका हूँ नक्षत्र वन के पास, जिसको आप सेलेस्टियल गार्डन भी कह सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं नक्षत्र के अनुसार कौन कौन प्लांट्स हो सकते हैं उसको डायग्राम। हमारा देश में जो सेलेस्टियल सिस्टम है जिसके अंदर 12 राशि होता है और उस राशि के अंदर 27 नक्षत्र होता है। हर नक्षत्र के साथ अलग अलग Medicinal plant रिलेटेड किया गया है और वही Medicinal plant के गार्डन को Nakshatra Garden कहते हैं। आइए आप लोगों को मैं दिखाते हैं कैसे ये Nakshatra Garden है जो हमारा पटना में स्थित है। पहले हम आपको बताएंगे मेष राशि से संबंधित नक्षत्र, जहां Ashwini, Bharani और Kritika है और इनके साथ साथ रिलेटेड जो प्लांट्स है जैसे Kuchla, Amla और Gular. आप यहाँ देख सकते हैं जो एक सर्कल के अंदर ये तीनों प्लांट्स को कैसे मेंटेन किया गया है। इस तरह से हम 27 नक्षत्र को यहाँ वर्णना किया गया है। इस गार्डन में एक सर्कल को 27 भाग में विभाजित किया गया है एंड उसके अंदर में अलग अलग नक्षत्र के अनुसार पौधा भी चुना गया है। जैसे ये सामने वाला आप देख सकते हैं जो Kuchla है, Kuchla हमारा एक बहुत इम्पोर्टेंट प्लांट्स है, मेडिसिनल प्लांट्स, जिसको बोलते हैं स्ट्रिचिनास भूमिका। होम्योपैथी में एक मेडिसिन होता है नाक्स भूमिका, इसी प्लांट से बनते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह ये जो 27 नक्षत्र के साथ साथ रिलेटेड जितना प्लांट्स है ये गार्डन में मेंटेन किया गया है और हर नक्षत्र के साथ साथ जो रिलेटेड प्लांट्स है वो ये गार्डन में मेंशन किया गया है। ये डिटेल्स ऑफ प्लांट्स जो है हम नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देंगे। तो आइए देखते हैं एट ए ग्लैंस ये Nakshatra Garden कैसे देखने होते हैं।
Although different kinds of fruit plants है, ट्रीज है, कुछ श्रब्स भी है। जहाँ यहाँ देख सकते हैं जो हस्त नक्षत्र से जुड़े हुए एक श्रब्स है जिसको जूही बोलते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम है जस्मिनम एरिकुलेटम। सो ये भी नक्षत्र गार्डन में उपस्थित है। सिमिलरली स्वाति नक्षत्र से जुड़े हुए पौधा है बेल, जिसको एगल मार्मेलस बोलते हैं। विशाखा नक्षत्र से जुड़े हुए प्लांट्स है गूगल, जिसका नाम है जिम्नोस्पोरिया स्पाइनोसा। इस तरह अलग अलग नक्षत्र से जुड़े हुए ये नक्षत्र वन में बहुत सारा प्लांट्स है। टोटली 27 टाइप का प्लांट्स है। आपको एक चीज़ इसमें देखने का है, जो नक्षत्र वन में डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्लांट रखा है वो हमारा कल्चर के साथ बहुत रिलेवेंट है, क्योंकि वो पुराना काल से हमारा ये संस्कृति को इसको प्रभावित कर रहा था। जैसे आप देख सकते हैं जो हमारा कटहल जो है, जो उत्तराषाढ़ नक्षत्र से रिलेटेड प्लांट्स है, एट्रोकार्पस इंटेग्रिफोलिया, जो हमारा प्राचीन काल से हमारा संस्कृति के साथ जुड़ा हुआ है, जिसका फल हम लोग भक्षण करते हैं। और वही बात नहीं, बहुत सारा ऐसा प्लांट्स है इस नक्षत्र गार्डन में दिया गया है जिसको फाइका स्पीसीज से संबंधित है। एंड फाइका स्पीसीज हमारा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेंटेन करके रखते हैं। तो आप जानते हैं दोस्त, ये जो नक्षत्र वन में जितना तरह का प्लांट्स है, अब नीचे हम डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो हर दिन का हमारे लिए उसका महत्व रहता है। फूड प्लांट ही नहीं है, कुछ दूसरा प्लांट्स में होता है। जैसे आप देख सकते हैं शतमीशा नक्षत्र से जुड़े हुए कदम्ब प्लांट, यहाँ आप देख सकते हैं कदम्ब जो है हमारा मिथोलॉजी की साथ बहुत जुड़े हुए पौधा है, जिसमें भगवान श्री कृष्ण ने बैठते थे, उसमें बांसुरी बजाते थे। कदम्ब जो प्लांट्स है इसके अंदर जो छोटा छोटा फूल होता है, उस फूल जनरली मंथ ऑफ श्रावण महीना में होता है। और उस टाइम में जो फ्रूट्स होता है, बहुत सारा चिड़िया Then squirrel इसका फ्लावर को खाते हैं एंड इस तरह से एक बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी मेंटेन होता है। फ्रेंड्स, इस Star garden का हमारा जीवन में क्या महत्व है, अगर आप लिस्ट ऑफ प्लांट्स देखेंगे इसमें बहुत सारा प्लांट्स ऐसा है जो हमारा देश में न्यूट्रिशन सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे हमारा देश का सबसे बड़ा फल है, जो प्रधान फल है वो है मैंगीफेरा इंडिका, आम छोड़ के कटहल है, इसमें जामुन है, बेल है, तो हर तरह का फ्रूट्स प्लांट्स है। तो इसके माध्यम से हम लोगों को जो न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी एक मेंटेन हो सकता था, जो हमारा पूर्वजों ने सोचे थे, जो अगर इस तरह से प्लांट्स हम लोग एक गार्डन बना के रख दे तो हो सकता है ये हमारा फ्यूचर जनरेशन के लिए एक न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी होगा। केवल न्यूट्रिशन सिक्योरिटी नहीं है, साथ साथ कुछ प्लांट ऐसा भी चुना गया है जिसका हमारा हर दिन में मेडिसिनल वैल्यू है, जैसे नीम है, Amla है, जामुन है, जो ये जताते हैं पुराना काल से हमारा पूर्वजों ने ये भी सोचे थे जो अगर हमारा अच्छा ज़िंदगी जीना है ये सब औषधि प्लांट का महत्व है, और वही महत्व को समझे ये लोग आपको ये सेलेस्टियल गार्डन में इसको इंक्लूड किया था। इस गार्डन में Medicinal plant छोड़ के भी और भी प्लांट्स है जिसको हमारा हर दिन में डे टू डे में यूज़ होता है, जैसे Bamboo, डेंड्रोकैलामस, इसको हर दिन में हमारा बहुत सारा फर्नीचर बनाने के लिए यूज़ होता है। ऑल्दो ये पुराना काल से यूज़ हो रहा है, लेकिन आज भी जानते हैं फ्रेंड ये इसका हर छोटा छोटा काम में Bamboo का यूज़ होता है। सिमिलरली बेत का जो एक बेत का स्पीसीज भी इस सेलेस्टियल गार्डन में इंक्लूड किया गया है, जिसको हमारा हर दिन में टिम्बर के लिए बहुत सारा यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा ये सेलेस्टियल जो गार्डन है इसका आपको कैसे लगा? तो अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर आइएगा। ये पटना जो राजधानी वाटिका है इसमें गार्डन को आप एक बार दर्शन करके जाइएगा तो आपको एक अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे ज़रूर ये वीडियो आपको प्रियजन से शेयर करिए, इसको लाइक करिए एंड और इसके बारे में आपको पूर्व से ही आपको जानकारी रही तो आप एक कमेंट देना मत भूलिए। Thank you very much.